Hello friends, you all are welcome on my YouTube channel my online classroom. और आज इस वीडियो में मैं आपको क्लास फिफ्थ का Social Studies का चैप्टर 16 है ये, और इसका नाम है some people never die. तो ये चैप्टर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। जैसा आप सभी को पता है, चैप्टर को मैं आपको नोट्स की हेल्प से एक्सप्लेन करूँगी। नोट्स में सारा सारा इंपॉर्टेंट कंटेंट है, पॉइंट्स में है, और इंपॉर्टेंट वर्ड्स जो हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हैं वो हाईलाइटेड भी हैं, जिससे आपको इजली समझ में आ जाएगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने हैं और जहाँ से आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर इंट्रोडक्शन की बात करूँ मैं, तो नाम से ही समझ में आ रहा होगा कि इस चैप्टर में हम ऐसे महान लोगों के बारे में जानेंगे जो मर के भी अभी भी हमारी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं ज़िंदा हैं। उनके ऐसे काम रहे, ऐसे विचार रहे जो कहीं ना कहीं हमें प्रेरित करते हैं हमारी ज़िंदगी जीने में। और टाइम टू टाइम जब हम हमारी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं तो हमें उनसे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो ज़िंदगी क्या है, तो एक तरह से इन लोगों से हम थोड़ा सा सीखते भी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर इस people की जिसके बारे में हम जानने वाले हैं, महान हस्तियों के बारे में, तो उसमें सबसे जो महान हस्ती के बारे में हम जानने वाले हैं वो है सबसे पहले अब्राहम लिंकन। तो इनके बारे में जानने से पहले मैं आपको एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि जिस तरीके से माई Online Classroom चैनल है, जहां पे आपको सोशल स्टडीज, सोशल साइंस से रिलेटेड आपके सारे टॉपिक्स, आपके वीडियोस एक्सप्लेनेशन हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, नोट्स हैं, वो आपको मिल जाते हैं। और जब भी आप मेरे चैनल पे विजिट करते हैं तो प्लेलिस्ट ऑप्शन पे ज़रूर जाया करिए, क्योंकि प्लेलिस्ट ऑप्शन पे जब आप जाते हो तो आपको क्लास वाइज आपका जैसे ग्रेड फाइव है, ग्रेड सिक्स है, सेवन है, एट, नाइन, टेन, इलेवन, तो इस तरह से आपके सारे चैप्टर्स के जो एक्सप्लेनेशन है वो वहाँ पे हैं। तो आप इजली वहाँ से आपको हर चैप्टर मिल जाएगा। इन केस अगर आपको कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर दूँगी। आ, तो देखिए, सबसे पहले जो है अब्राहम लिंकन पे आते हैं। तो अब्राहम लिंकन का जन्म जो है ईयर 1809 में हुआ था। एक बहुत गरीब घर में इनका जन्म हुआ था यूएसए में। बहुत इन्होंने मेहनत करी, बहुत तरह की जॉब करी, लॉयर बने, और उसके बाद एज जब ट्वेंटी फाइव ईयर के हुए ये, तो ये इलिनॉइस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जैसे पार्लियामेंट होता है तो उसमें ये इलेक्ट हुए। उस टाइम जो स्लेवरी थी, स्लेवरी यानी गुलामी, यानी जो लोग हैं इंसानों को गुलाम बनाया जाता था, गुलाम बन, बना के उनके रखा जाता था। तो ये एक बहुत ही कॉमन चलन था वहाँ पे, बहुत ही कॉमन था कि गुलाम बना के रखा जाता था यूएसए में। people फ्रॉम अफ्रीका, तो अफ्रीका के लोगों को आ, लाया जाता था और वहाँ पे उन्हें गुलाम बना के रखा जाता था यूएसए में, उनसे काम कराया जाता था।
और उन्हें स्लेव्स यानी वाइट people लोगों के ये गुलाम होते थे, अफ्रीकन लोग, और इनके लिए निग्रोज या ब्लैक वर्ड जो है वो इस्तेमाल किया जाता था। तो आज के टाइम पे आप स्टूडेंट्स याद रखना, ये दोनों ही जो शब्द हैं ये एक तरह से गैर कानूनी मान लीजिए, इनका इस्तेमाल नहीं करते आजकल की भाषा में, एक तरह का क्रिमिनल ऑफेंस हो जाता है ये। तो क्योंकि आप आगे और पढ़ेंगे कि किस तरह से ये चीज़ें जब वहाँ पे गुलामी गुलामी एक तरह से बहुत प्रचलित हुई और लोगों को गुलाम बनाया जाता था, जो कि बहुत गलत बात है, क्योंकि इंसानियत के नाते हर किसी का जीने का अधिकार होता है। तो अब्राहम लिंकन इसके बहुत खिलाफ थे। 1860 में लिंकन जो है वो इलेक्टेड हुए एज अ प्रेसिडेंट यूएसए के, और आफ्टर हिज इलेक्शन इलेक्शन के बाद मैनी स्टेट्स में, जैसे साउथ में, broke away from the USA and announce that they would form a separate nation. तो बहुत सारे स्टेट जो थे साउथ में वो एकदम साउथ से अलग हो गए यूएसए से, और उन्होंने अनाउंस कर दिया कि वो अपना सेपरेट नेशन बनाएंगे। इसके वजह से एक तरह का वॉर शुरू हो गया नॉर्थन और सदर्न स्टेट्स, यानी नॉर्थन और सदर्न आप मान लीजिए यूएसए में, जिस जो काफ़ी लंबे समय यानी फोर इयर्स तक चला, जिससे कि इतिहास में हम अमेरिकन सिविल वॉर के नाम से जानते हैं। सिविल वॉर क्या होता है, जब एक ही देश के दो लोगों या दो ग्रुप में झगड़ा हो जाए तो या युद्ध की कंडीशन हो जाए, उनमें युद्ध चल रहा है, तो उसको हम बोलते हैं सिविल वॉर। ये जो एक तरह का जो वॉर जो जन्म हुआ इसका नॉर्थन स्टेट्स में स्टार्ट हो, हो, हुआ ये सदर्न स्टेट्स में काफ़ी इसका विद्रोह एक तरह से, क्योंकि सदर्न स्टेट्स में जो था वहाँ पे स्लेवरी बहुत ज़्यादा प्रचलित थी। तो नॉर्थन स्टेट्स क्योंकि यहाँ पे चाहते थे कि स्लेवरी जो है वो ख़त्म हो जाए, इसी वजह से वॉर स्टार्ट हुआ। और फिर बाद में लिंकन के बहुत मेहनत के बाद जो है ये एक तरह का वॉर जो था वो ख़त्म हुआ और यूएसए एक यूनाइटेड कंट्री बना रहा। Even before the war ended ended मतलब वॉर एंडेड होने से पहले भी लिंकन ने अनाउंसमेंट कर दी थी कि freedom to the three million slaves in the USA, की जो थ्री मिलियन स्लेव्स हैं, देखिए कितनी ज़्यादा स्लेव्स थे वहाँ पे, तो थ्री मिलियन स्लेव्स को जो है वो आज़ादी प्राप्त हो गई यूएसए में। उसके दो साल बाद एक लॉ पास हुआ यूएसए में जिसने ये स्लेवरी यानी जो गुलामी है उसको बैन कर दिया, टोटली बैन का मतलब रेस्ट्रिक्टेड कर दिया, ख़त्म कर दिया। Lincoln was elected president for the second time, और दोबारा भी दूसरी बार भी लिंकन यूएसए के प्रेसिडेंट बने। He wanted people to forget the past and live in peace and unity. उनका वो चाहते थे कि लोग जो हैं वो अपना ये जो पुराना इतिहास है वो भूल जाए, पास्ट जो है भूल जाए और सब मिलजुल के बहुत शांति और एकता से रहें। इसके बाद आते हैं महात्मा Gandhi के ऊपर। तो इनके बारे में जानने से पहले एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि my online classroom science channel भी है, जहां पे आपको साइंस से रिलेटेड आपके वीडियोस मिल जाएंगे, चैप्टर एक्सप्लेनेशन नोट्स के साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी वहाँ पे हैं जो एग्जाम टाइम पे आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। और जब आप वहाँ विजिट करें तो प्लीज़ प्लेलिस्ट ऑप्शन पे भी जाइए और उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूँगी आपको।
तो देखिए, महात्मा Gandhi का पूरा नाम था मोहनदास करमचंद Gandhi, जिनका जन्म 2 अक्टूबर 1869 में पोरबंदर इन गुजरात में हुआ। At that time British rule India, यानी ब्रिटिश जो थे वो इंडिया में रूल कर रहे थे। He studied law in England. वो भारत को एक तरह से भारत से बाहर इंग्लैंड में पढ़ने गए थे और क्या पढ़ने गए थे वहाँ पे वो तो लॉ यानी कानून की विद्या प्राप्त करने गए थे। उसके बाद वो साउथ अफ्रीका गए, वहाँ पे एक सक्सेसफुल लॉयर वकील बने। The blacks of Africa and the Indians living there were badly treated by by the British. तो जिस तरह से अब्राहम लिंकन के टाइम पे जिस तरह से आपने पढ़ा अभी कि स्लेवरी किस तरह से कराई जाती थी, और उसी तरीके से अफ्रीका में भी, साउथ अफ्रीका में चीज़ें उन्होंने ऑब्जर्व करी Gandhi ने कि अफ्रीका में ब्लैक्स जो हैं उनके साथ और इंडियंस जो रहते हैं उनके साथ कितना बुरा बर्ताव करते हैं ब्रिटिशर्स। एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन वहाँ पे होता था इनके साथ। तो Gandhi ने डिसाइड किया कि वो फाइट करेंगे इस इनजस्टिस के ख़िलाफ़। उन्होंने डेवलप किया अपना खुद का मेथड कि किस तरह से फाइट करना है इस तरह के इनजस्टिस के साथ। उन्होंने अपोज किया इनजस्टिस की non violent methods of protest called satyagraha. उनका कहना था कि हमें इनजस्टिस से कैसे लड़ना है, नॉन वायलेंट यानी अहिंसा का मेथड यूज़ करके प्रोटेस्ट हम विद्रोह करेंगे, पर किसी तरह का हिंसा नहीं करेंगे। तो इस मेथड को सत्याग्रह कहा गया। सत्य प्लस आग्रह यानी रिक्वेस्ट फॉर ट्रूथ, या आप कह सकते हो अपील फॉर ट्रूथ। इसके साथ ही उन्होंने लॉन्च किया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट इंडिया में 1920 में। जब वो इंडिया में वापस आए तो वही चीज़ उन्होंने इंडिया में भी देखी कि किस तरह से यहाँ पे भारतीयों के साथ क्या भेदभाव हो रहा है। फिर people साइलेंटली उन्होंने अपोज करना स्टार्ट किया ब्रिटिशर्स का। वो कभी वॉयलेंट नहीं हुए और पर उनको पुलिस के द्वारा कभी काफ़ी बार पीटा भी गया। Gandhi को अरेस्ट किया गया। British was soon forced to release him, but उसके बाद इतना विद्रोह भारत में हुआ कि उनको दोबारा ब्रिटिशर्स को छोड़ना पड़ा। इंडिया फिर फ्री हो गया ब्रिटिश रूल से 15 अगस्त 1947 में। Gandhi जी अगर एक चीज़ देखें तो वो यहाँ पे इंडिया में अनटच अनटचेबिलिटी यानी छुआछूत का भी बहुत चलता था, कास्ट सिस्टम का, कि छोटी कास्ट के लोगों को अपने साथ लोग रखना नहीं चाहते थे, उन्हें छूना पसंद नहीं करते थे। वो सोचते थे कि हमारा धर्म भ्रष्ट हो जाएगा, तो इसके भी वो बहुत खिलाफ थे। साथ ही उन्होंने बहुत सारा मेहनत किया कि ये जो अनटचेबल्स हैं इनकी इनकी थोड़ी लाइफ सुधार सकें वो, और उन्होंने इन्हें नया नाम दिया हरिजन्स। यानी हरिजन्स का मतलब एक तरह से इन्होंने ये सोच के दिया क्योंकि बाकी लोग इन्हें टच करना पसंद नहीं करते थे, टच करने से उन्हें लगता था कि उनका धर्म कहीं ना कहीं अपवित्र हो जाएगा। तो वही उन्होंने कॉन्सेप्ट Gandhi जी ने देखिए किस तरह से बदल दिया कि आपको लोग इसलिए टच नहीं करते क्योंकि आप हरिजन्स हो, यानी हरि के जन हो, यानी भगवान के बंदे हो, भगवान के इंसान हो आप, इसलिए वो आप, आप, आप बहुत महान हो, इस वजह से वो आपको छूते नहीं हैं।
इसके साथ ही उन्होंने बहुत काम किया हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए भी इंडिया में, आ, क्योंकि ब्रिटिशर्स एक तरह से जब गए तो हिंदू मुस्लिम्स के बीच में क्या टकराव छोड़ के गए, तो उसके लिए भी उन्होंने काफ़ी काम किया, जिससे वो वो चाहते थे कि इंडिया का कभी बंटवारा ना हो इंडिया पाकिस्तान में। बट Gandhi जी को मार दिया गया, गोली मार दी गई थी, जिसकी वजह से थर्ट मतलब थर्टी जनवरी नाइनटीन फोर्टी एट में उनकी डेथ हो गई थी। आ, पर फिर भी महात्मा के नाम से उनको जाना जाता है, यानी ग्रेट सोल, महान आत्मा। इसके बाद आते हैं मार्टिन लूथर किंग पे। तो even after slavery was banned in the USA the blacks were treated badly. देखिए स्लेवरी कहीं ना कहीं यूएसए में बिल्कुल ख़त्म तो कर दी गई थी कागज़ों पे, पर फिर भी वहाँ पे जो ब्लैक्स लोग रहते थे उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार होता था। यहाँ पे देखिए ब्लैक से मतलब है साउथ अफ्रीकन people. तो जैसे मैंने आपको बोला कि अभी आप शब्द बिल्कुल ही इस्तेमाल मत करिएगा किसी के लिए भी, अच्छी बात नहीं है और एक तरह से गैरकानूनी है। तो they were not considered to be equal to the whites. तो वाइट्स यानी अंग्रेज़ों ब्रिटिशर्स के इक्वली उनको कभी इक्वल राइट्स नहीं मिले अंग्रेज़ों के तरह ही। फिर इनके साथ बहुत बुरा व्यवहार होता था। इवन सेवरल प्लेसेस यानी पब्लिक प्लेसेस हों, बसेस हों, इनके लिए सेपरेट सीट्स होती थी, ब्लैक्स की अलग वाइट्स की अलग। साथ ही जो ब्लैक्स हैं उनको ईटिंग प्लेसेस पे अलाउ नहीं था कि वो वहाँ पे जाके साथ में खाना खा सकें। मार्टिन लूथर वो पर्सन था, मेन पर्सन था जिसने इस इनजस्टिस के खिलाफ लड़ाई लड़ी। आ, उनका जन्म जो है सदर्न स्टेट जो था जॉर्जिया इन यूएसए, वहाँ पे इनका जन्म हुआ था 1929 में। मार्टिन लूथर किंग ने इंडिया में भी विजिट किया 1959 में, जहाँ पे उन्होंने Gandhi का सत्याग्रह मूवमेंट को ऑब्जर्व किया और वो बहुत प्रेरित हुए इससे। ही यूज Gandhi, और यही मेथड उन्होंने अपना नॉन वायलेंट मेथड जो है Gandhi जी का वो प्रोटेस्ट के लिए इस्तेमाल किया, demanding equality for the blacks in the USA, यानी यूएसए में इक्वल राइट्स के लिए ब्लैक्स के लिए कि उनको इक्वल राइट्स मिले, इसके लिए उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया। और 28 अगस्त 1963 में अबाउट 2 लाख people जो हैं उन्होंने ज्वाइन किया इस मार्च मार्च को, यानी पूरे मूवमेंट को ज्वाइन किया वॉशिंगटन में। और उसके एक साल बाद एक लॉ फिर से बना यूएसए में जिसने इक्वल राइट्स जो है ब्लैक्स को दे दिए। किंग वॉज गिवन टू, तो Martin Luther Martin Luther King को उनके इस आ, काम के लिए, इस आ, तरह के एक प्रयास के लिए जिससे इक्वल राइट्स मिले ब्लैक को, तो उसके लिए उन्हें नोबेल पीस प्राइज़ जो है उनके एफर्ट्स के लिए, प्रयासों के लिए दिया गया, जिससे साउथ अफ्रीकन people को उनकी पहचान मिली। तो एक महान कार्य उन्होंने किया। इसके साथ ही फिर एक लॉ पास हुआ जिसने इंश्योर किया कि जो ब्लैक्स हैं could not be stopped from voting, यानी उन्हें वोट के राइट्स भी नहीं थे, यानी वोट देने का अधिकार नहीं था, तो अब उन्हें वो अधिकार भी मिल गया था। मार्टिन लूथर किंग को भी इसी तरह से शॉर्ट डेड यानी मार दिया गया था 1968 में, बहुत ही यंग एज में, 39 की एज में। अब हम पढ़ेंगे मदर टेरेसा के बारे में। आ, अगर इनका नाम देखा जाए तो इनका रियल नेम था एग्नेस गोंजा बोजेक्जियो, ठीक है, बोजेजियो।
इनका जन्म जो है वो 1910 में हुआ था और शी बिकेम अ नन, ठीक है, वो एक नन बन गई थी। नन यानी क्रिश्चियनिटी में जो एक तरह से जो गर्ल्स होती हैं शादी नहीं करती हैं और चर्च में जैसे होते ना जैसे पुजारी, उस तरह से जब बन जाते हैं तो उन्हें हम नन कहते हैं। व्हेन शी वॉज ओनली, जब वो सिर्फ ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड की थी तभी उनको ट्रेसा नाम दे दिया गया था। एज जब वो अठारह साल की हुई तो she was sent to India, उन्हें इंडिया में भेजा गया ताकि वो कॉन्वेंट में पढ़ा सकें इन, इन कोलकाता में। वन डे उन्होंने शी फेल्ट, उन्हें फील हुआ कि गॉड उनको बोल रहे हैं कि ऐसा काम करो कि जहाँ पे जो पुअरेस्ट people हैं ऑफ द सिटी उनकी हेल्प करो, उनके लिए काम करो। 1950 में वो और उनके काफ़ी सारे जो people थे साथ में जो उनके साथ काम करते थे, वर्किंग थे, वो उनके साथ गए। उन्होंने सेटअप किया एक नया ऑर्डर जिसे मिशनरीज ऑफ चैरिटी के नाम से जाना जाता है। वो बिलीव करती थी कि लोगों, जो पुअर लोग हैं उनकी मदद करें, उनके लिए काम करें, जिससे जो, जो कि एक तरह से क्राइस्ट ने उनको कहा था कि इनकी सेवा करना जिससे मेरी सेवा करना ही है। ओवर द ईयर्स काफ़ी साल बीत गए तो मिशनरीज ऑफ चैरिटी ने ओपन किए स्कूल्स, ऑर्फनेज जेस, यानी एक तरह के अनाथालय, होम जो कि डाइंग पुअर ऑफ इंडिया में अदर कंट्रीज़ में हैं, उनको एक तरह से उनकी सेवा करने के लिए उनके इस तरह के सेल्फलेस, बिना किसी मोटिव के, बिना अपने स्वार्थ के जो पुअर के लोगों, पुअर लोगों के लिए उन्होंने काम किया। मदर टेरेसा को रिसीव हुए काफ़ी सारे अवार्ड्स, इसमें से भारत रत्न उनको इंडियन गवर्नमेंट के थ्रू दिया गया, मैग्सेसे अवार्ड उन्हें दिया गया, नोबेल पीस प्राइज़ दिया गया। She died in the year 1997 में उनकी डेथ हो गई, बट शी आज भी वो हमारी मेमोरी में लोगों की याद, यादों में वो बसी हुई हैं, स्पेशली गरीबों की यादों में। तो आई होप ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you everyone.